बताये ना, क्या बात है? बेटा, हमने तुम्हारी और सिधार्थी सगाई का दिन तै कर दिया है कर दिया? एक आधिपत्ती योग है बेटा, बहुती सुन्दर योग है पंड़ जी, कौन सी डेट निकली है? 28 सितंबर इतनी जल्दी? आपा, बहुत कम दिन बचे है सबसे शुब दिन यही है बेटा इसके बाद पूरे वर्ष इतना उत्तम दिन है ही नहीं हाँ, तो ठीक है ना, पंड़ी जी? हम भी तयार हैं भला शुब काम में देरी कैसे, क्यो? फ्लाल है वहीं है बेटा, तुम्हें तो कोई इतराज नहीं है ना, इसक्यूज में देखा, शर्मा गई हाँ, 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 अलपा, है, मूँ क्या देख रही है? मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा है मेरा मतलब हम इतने दिनों बाद एक साथ शेहर से दूर छुटिया मनाने जा रहे है हमारी शादी की सालगिरा के लिए इससे बहतर गिफ्ट और कोई हो यह नहीं सकता था तुमाली एक सर्प्राइज और था सर्प्राइज? क्या सर्प्राइज है? बताओ बताओ ना क्या सर्प्राइज है शेखर अरे आराम से अरे अरे आराम से घरी ठुक जाएगी वाव बहुत सुंदर है एक और वादा करोगे कैसा बादा पहले बादा करो फिर बताऊगी चलो किया बादा क्या कि तुम मुझे अकेला छोड़के इतने दिनों तब घर से दूर नहीं जाओगे तुमसे दूर रहके मैंने जितना कुछ पाया उससे कहीं जादा मैंने खोया है तुम्हें यकीन दिलाता हूँ अब आगे से कभी भी तुम्हें अकेलानी छोड़ा हूँ शेखार निश्या तुम मुझे छोड़के क्यों चली गए मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता शादी के साल गरेक दिन तुम्हें जाना था मुझे छोड़के मैं अच्चों नहीं क्या मेरे साथ मैं तुम्हें सारी खुशिया देना चाहता था और तुम मुझे छोड़के चली शेखार मुझे तुम्हारी बहुत जाता आरी है मैं इस तरीके से अकेले नहीं रह सकती तो अपना वादा नहीं फूल सकती शेखर मुझे तुम्हारी बहुत जाता जाओ मेरे पास आजाओ शेखर मुझे तुमारी बहुत याद आ रही है मैं इस तरीके से अकेले नहीं रह सकती मेरे पास आजाओ तो अपना वादा नहीं भून सकती शेखर मुझे तुमारी बहुत याद आ रही है क्यों मुझे ही हाँ पर अगेला चोड़ा है तुमने मेरे पास आओ शेखर मेरे पास आओ शेखर शेखर मेरे पास आओ शेखर शेखर मुझे तुम्हारी बहुत आदारी है मैं इस तरीके से अकेले नहीं रह सकती कहो तुम कहो मैं यहाँ हूँ शेखर आओ मेरे पास शेखर तुम क्या हुआ तुम को मर चुक्यों तुमने वादा किया था शेखर कि तुम मेरा साथ कभी नहीं छोड़ोगे आओ चलो मेरे साथ आओ शेखर चलो रुको निशा चलो शेखर आओ रुको निशा रुको रुको निशा रुको निष्चा, निष्चा! एम मेरी साथ क्या हो रहा? निष्चा! हलो? हां बोल रहा हूँ? शेकर, हां दोस्ते मेरा क्यों? क्या? चलिये, यहां कोई तमाशा नहीं हो रहा है! चलो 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 जैन्दी, चलो चलो चलो! ओ माइगाड! यह तुमारा दोस्त शेकर ही है? लेजाव जो बताई के एक्सिदेंट होते वोगे आप मैंसे किस ने देखा है जी साब मैंने देखा है क्या हुआ था यहां पर जी कैसाब अपर एमप अले की कोई गल्ती नहीं है जी मेरा नम अबिनाश है और जो सच है वही बता रहा हुआ साब मतलब यह एक एक्सिदेंट था सर ऐसा भी नहीं है तो फिर सर वो चलते चलते किसी के साथ अजीब हो गई बात कर रहा था रहा था हुआ जो था फिल्कुल परेशन बटार राओ आप एक्सलेयो तुम लगतशने माला हो अगर आप चाहें तो मैं आपके घर वाले को बुला सकता हुआ मैं आ रहा हूँ तुम तुम भैसाब भैसाब सुर्या तुम छोड़ना यार लगता है कुछ पागल है आज हमारा वाता पूरा होगा अब तुम अकेली नहीं रहूगे मैं आ रहा हूँ तुम्हारे पास मतलब शेखर ने आत्मात्या किये ऐसा नहीं हो सकता सचन अभी कुछ दिन पहले ही शेखर की पतनी की मौत हुई है कार एक्सिडेंट में कार एक्सिडेंट में? शायद अपनी वाइफ की मौत की वज़े से शेखर बड़ा डिप्रेस हो गया होगा और इसलिए उसने अपनी जान दे दी होगी नहीं वो इतना कमजोर नहीं था कि शेखर में समझ सकता हूं तुमारे फिलिक से वो तुमारा दोस्त था लेकिन इन लोगों ने उसे मुबाइल पे बात करते हुए देखा गाड़ी के सामने कूटते हुए देखा हाँ फोन पर तो बात कर रहा था अजीब अजीब तरीके से मैं आ रहा हूँ मैं तुम्हें बचा लूँगा मैं तुम्हेरे साथ रहूँगा मगर किस से किसी से नहीं से आज सुबर से शेखर ने नहीं किसी से बात किये और नहीं उसे किसी का फोना आता तो तो बात कर किस से आता हुए पता नहीं सचन, पर मुझे नहीं लगता कि आत्मात्या है। ये शेकर रहता का है। वो वापस अगी। कहा हुँ तुम। मैं अकेला हुँ। इत वस्माइ फॉल्ट। शीज बैक, शीज इंडेंजर। मैं तुम्हे अकेला छोड़ के नहीं जा सकता। ये शेकर के दिमागी हालत पूरी तरह से बिगड़ चुकी थे। क्या मतलब हो सकता है ये सब लिखने का। तुम वापस आ गई। मैंने तुम्हे धूलिया है। इस बैक। तर जिन लोगों ने शेकर का अक्सिंट होते वा देखा था। उनका कहना है कि गाड़ी के आगे कूदने से पहले। शेकर फोन पर ऐसी बाते कर रहा था जैसे यहां पर लिखने। निशा की मौत के बाद शेकर परेशान तो जरूर था। लेकिन इस तरह की हरकते करने लगा था इसका मुझे अंधाजा नहीं था। यह मुहन है शेकर जी के बढ़ों से। तो मुहन यह बताओ कि क्या तुम्हें कभी महसूस हुआ कि निशा की मौत के बाद शेकर के वरताव में कुछ बतलावा गया। कि निशा भावी के जाने के बाद शेकर भाई सब बहुत गुमसुम हो गया। यहां तक कि उनोन घर से भार निकलना भी चोड़ दिया था। हमसे बाद भी नहीं करते थे। कि निशा निशा कहकर चीखते थे और तेज आवाज में वो तेज आवाज में वीडियो देंते थे हुआ हुआ ठीक है थैंक युआ आप जा सत्ते हैं लेकिन अगर दुबारा जावत पड़ेगी तो आम आपको कॉंटक्त हरेंगे सर जंजा ही है बढ़ी पुर्वी जदी रही है जदी क्या हो पुर्वी क्या हो पुर्वी सर यह वीडियो देखे वीडियो वीडियो का है वीडियो सर वीडियो है वीडियो है सर कुछ दरावना वीडियो है पुर्वी ले करो शेकर शेकर मुझे तुम्हारी बहुत याद आ रही है मैं इस तरीके से अकेले नहीं रह सकती तो अपना वादा नहीं भूल सकती, शेखर क्यों मुझे ही हाँ अपे अकेला छोड़ा है तुमने निश्या, इसका एसा वीडियो चेक करो, इस वीडियो कब बना था सर 12 सितंबर 2014 लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है क्योंकि निश्या की मौत तो जुलाई के दूसरे हफ्ते में हुई थी सर, हो सकता है निश्या का एक्सिदेंट हुआ हो पर वो मरी ना और इसमें उसकी कोई चाल हो नहीं पुर्वी, ऐसा हो ही नहीं सकता क्योंकि निश्या का अंतिम सस्कार मेरी आँखों के सामने हुआ है फिर, फिर ये वीडियो कैसे सर इस बात का पता लगाने के लिए हमें निश्या के कार एक्सिदेंट की कहराही तक जाना होगा सर, ये तो कंफर्म है कि इस वीडियो में ये असली निश्या ही है ना कि उसकी कोई हमशकर मगर ये कैसे हो सकता है मरने के बाद दुबारा वापस आना ये किससे कहानियों में होता है असली सिंदे की में नहीं मतलब साफ है ये वीडियो निश्या के मरने के पहले का है लेकिन निशापना ऐसा वीडियो क्यो बनाएगी? शायद शेखर को परशान करने के लिए लेकिन उसके मरने के बाद किसी ने इस वीडियो का गलत इस्तमाल किया शेखर को मानसिक तौर पे कमजोर करने के लिए लेकिन कौन कर सकता ऐसा और कोई ऐसा क्यों करेगा पुर्वी ज़र इस वीडियो को फिर से फ्ले कर ला शेकर मुझे तुमारी बहुत याद आ रही है मैं इस तरीके से अकेले नहीं रह सकती यह ज़र ध्यान से देखो इस प्रफेषनल डर से निशा के होटों का हिलना और शबदों का निकलना कुछ मैच नहीं हो रहे है ऐसा लग रहा है कि वो बोल कुछ रही है और किसी ने इसके उपर शबदों को चिपका धिया है मुझे तुमारी बहुत याद आ रही है मैं इस तरहिके से अकेले नहीं रह सकती हाँ लगता है किसी प्रोफेशनल डबिंग आर्टिस ने हूब बहु निशा की आवाज निकाली है जिससे शे का दोखा कहा गया है सिर एक पार फिर से प्ले काना मुझे तुम्हारी बहुत याद आरही है मैं इस तरहिके से अकेले नहीं रह सकती पॉस पॉस यह देखा यह तो दिवार है यह नहीं दिवार पर कुछ लिखा है बोल भी ज़रा जूम करो यह पैंटिंग का निचला इस साइस पर यह उस कलाकार का सिगनेचर है जिसने यह पैंटिंग बनाई है सर यह तो काफी जाने माने कलाकार है मेरे पास में इनकी एक पैंटिंग है तो अब यह पता करना होगा कि पैंटिंग किस दिवार पर टंगी है और खरीदा किसने ऐसे मकरंजे से मिलना पड़ेगा वो ही बताएंगे ये प्रेंटिंग उन्होंने बेची किसको है शेकर ने किसी किसम का कोई जहर, कोई केमिकल नहीं खाया है इसकी मौत एक्सिडेंट से ही हुई है डॉक्टर अब शेकर की गाड़ी जिसमें एक्सिडेंट हुआ अब उच से पुछ पता चला है पता तो चला है और जो पता चला है वो काफी इंट्रेस्टिंग है आप बताता हुआ ये देखो ये शेकर की गाड़ी का पैसेंजर साइड का दर्वाजा है इस दर्वाजे पर टक्कर मारी गई जैसा कि हम जानते हैं जब दो गाड़ियां एक दूसरे को टक्कर मारती हैं तो अपना निशान जरूर छोड़ जाती है यहाँ पर भी वो निशान छोड़ा गया है यह देखो, यहाँ पर यह नीला रंग मतलब किसी नीले रंग के गाड़ी ने टक्कर मारी है बिल्कुल और जितने फोर्स के साथ ये डेंट पड़ा है जितने फोर्स के साथ टक्कर मारी गई है उस फोर्स को देखर के लगता है कि कोई बड़ी गाड़ी होगी कोई ट्रक, टेंपो, लॉरी कुछ इस तरीके की गाड़ी है जिसने यहाँ पर टक्कर मारी है सालूंके साब, ट्रक होया टेमपो, जिस गाड़ी ने शेखर की कार को टक्कर मारी है, उस गाड़ी का भी कुछ ना कुछ तो नुक्सान हुआ ही होगा न? ह歹, हुआ हैं न नुक्सान, जरूर हुआ है. और उस नुक्सान का सबूत भी हमें मिला है. ये देखो, यह तो गाड़ी का दोग लगता है हुँ के सर शायद बीच का अक्षर कायब है सर सर मैंने यह लोगों पहले कहीं देखा है के के एसस के एसस वो एंजियो काल्यान सेवा सदन वह लीशा को मारने के लिए एंजियो की गाड़ी के इस्तमाल किया है इस एंजियो में जाके देखना पड़ेगा मिस्स मकरन जी कहिए हम लोग सी ईडी से एक केस के सिल्सले में आए मेरे पास मगर मेरा किसी कैसे क्या लै ने देना है फिर दो कहिए हमें क्या मदद कर सकता हूं आप लोगों की मकरण जी हमें आपसे कुछ सवालों के जवाब जानना है जरूर खुशी होगी मज़े आप लोग के मदद करके पूछिए क्या जाना चाहते हैं आप लोग देखिए मकरण जी हम एक ऐसे आदमी के बारे में जानना चाहते है जिसने आपसे पेंटिंग करी थी वो पेंटिंग है अपके पस देखिए पेंटिंग के बारे में तो हमें जादा कुछ नहीं मालू लेकिन एक विडियो फूटेज से पेंटिंग का ये हिस्सा मिला हमें यहाँ पे आपके सिंदेशा से कि देखिए इहां, बस इतने से ये बता पाना मश्किल है कि ये पेंटिंग कौनसी है और जाहिर सी बात है कि जब पेंटिंग के बारे में पता नहीं है तो खरिदार के बारे में मैं कैसे बता सकता हूँ अगर जी ध्यान से देखे, शायद कुछ यहाद आजाए आपको माकरण जी ये बताइया कि आपने अपनी सभी पेंटिंग्स में बाई तरफ शिखनेचर किया जबकि इस पेंटिंग में आपने यहाँ दाई तरफ सिखनेचर किया इसकी कोई खास बजह है बजह है इससे पहले मैं आप लोगों की तारीफ करना चाहता हूँ किसी idea बाले वो देख लेते हैं जो हम सोच नहीं पाते हैं शुक्रिया मकरण जी इसकी बचा क्या हो सकती है आदेतन मैं अपने पेंटिंग्स के बाईयोर साइन करता हूँ लेकिन एक दोस्त की याद में कुछ पेंटिंग्स में ताहिने तरफ साइन किया है तीस पेंटिंग्स बैची है लेकिन आपके पेंटिंग्स किसने खरीदी ये बता पाना मश्कुल है इन तीस लोगों के लिए से ये पता चल जाएगा कि निशा के वीडियो फूटेज में जो पेंटिंग लटक रही थी वो खरीदी किसने थी हमारी NGO वैन ने किसी कार को टक्कर माली थी और किसी औरत के मौद भी हो गई ऐसा होई नहीं सकता मुझे लगता है आप लोगों को कोई गलत फैमी होई है कोई गलत फैमी नहीं है सबूत है हमारे पास अचा ये बताइए कि कितनी वैन्स है आपके NGO की कितने लोगियां काम करते हैं सर टूटल चार वैन्स है आमारे पास और सभी चरिटेबल काम में लगी रहती है और इसके लिए आट ड्राइवर्स दीन और रात हर वैन्स पे अलग-अलग ड्राइवर्स होते हैं और सभी बट शरीफ है सर सर चाही जल्दी ही सामने आजे सर हमने इनकी चारो वैंस चेक की उन चारो में से किसी का भी उस एक्सिडेंट से जुड़े होने का कोई सबुद नी मिला आपके बस सिफ चारी वैन है या कोई और भी वैन है जो भी भार गई हो किसी काम के लिए सर आज सभी गाड़ियों की इंसुरेंस लिनू कराने की तारीक है और इसलिए सारे के सारे वैंस बाहर खड़े हैं सर और कुछी दिर में वो इंसुरेंस वाले आ भी जाएंगे और कोई वैन जो अपने हाली में बेची हो अबशनी सर अब मारे पास एक पुरानी वैन थी सर जिसे पंदरा साल हो गये थी तो कुछ दिन परले सा हमने उसे बेज थी किसको बेज यह थी सर हमारे पास एक आदमी आय था क्या नाम था उसका? सर उसकी सारी डिटेल्स हमारे कंपूटर में आपको तिखाऊं, एक मिनिट सर, मुझे किसी जरूरी काम के लिए जाना है अशोक आपकी मदद करेगा, कैना आए? शूर थैंक यू सर यह वह आदम है, राकेश नाम है इसका राकेश नहीं मुहा नहीं है तो यह है वो खुनी जो शराफत की चादा रोड कर खुं कर रहा है मकरण ने जो लिस्टी थी उसमें से हमने 10 जगे देख लिया उस वीडियो फूटेज में जो पेंटिंग रही थी उसके बारे में कुछ पता नहीं चला सबर करो निखिल हो सकता है हमें 10 बारा जगह और देखना पड़े वैसे लिस्ट में अगला नाम क्या है एक फिल्म टीवी प्रोड़क्शन आउस है औरिजन मीडियावर्स बोरिगाव इस्ट मुझे लगता है निखिल कि हमारा आखरी पड़ा होगा सार वो कैसे वो ऐसे के हमें किसी ऐसी जगह की तलाश है जहां पे निशा का वीडियो शूट किया गया और साथ ही साथ को पेंटिंग हो सकता है कि निशा को हैटिंग का शॉक हो वो सकता है यह इस प्रोडक्शन हाउस पे गई है इस ओरिजिन मीडिया वोक्स पे चलके देखते है राहुल मैं तुम्हारे बिना नहीं जी सकती राहुल तुम्हें हाना ही होगा हमने कसमे खाई थी राहुल कि हम साथ जीएंगे और साथ मरेंगे राहुल रहे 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 कहां चले आरे आप लोग वो यह एक प्रेंटेग कौन है आप लोग क्या कर रहे हो यह क्या हो रहा है यह सब हम लोग C.I.D. से और यहां जांच के सिलसले में है C.I.D. क्या बात है सर इस फोटो को ध्यान से देखिए क्या यह लड़की आपके यह आडिशन के लिए आई थी? हाँ कुछ अफ़तों पहले यह आई थी और मैंने इसे एक रोल के लिए फाइनल भी किया था पर फिर इससे कांटेक नहीं हो पाया अब कांटेक हो भी नहीं पाएगा हम काफी सालों से इस फील्ड में हैं पर ऐसा तो पहली बार सुन रहे हैं निशा के आउडिशन के विडियो टेप चाहिए हमें अब भी देते हैं सर केतन यह क्या हो गया? निशा की सीडी गायब है गायब? सुनल की भी सीडी का है बै ऐसा कैसे हो सकता है? इसका मतलब आप दोनों मिले हुए इस गुना में अरे नहीं सर ऐसा मत कहिए हम तो कला के बुजा रही है एक्टिंग के लिए बटकते हुए लोगों को काम देकर उनका मनोबल बढ़ाते हैं हम ऐसा नहीं कर सकते यह जरूर किसी ने दोनों सीडी यहां से चुरा लिये आप हमें सुनल का एड्रेस दीजे हम खुद बता कर लेंगे कि सुनल ने क्या रोलने भाया इस गुना में जी कहिए जी हम लोग सीडी से सुनल से मिलना चाहते है आये यह है सुनल यह यह कैसे हो गया क्या बता हूं सर उसकी कार का एक्शिडेंट हो गया था कुछ हाफते पहले और यह सुनल के पती हैं कि जी हां विने सुनल की मौत के बाद उनकी दिमागी हालत ठीक नहीं रही है और अकसर फोन करके कहा करता था कि सुनल आ रही है सुनल बात करना जाती है पता नहीं और क्या-क्या और कुछ दिन पहले उसने आत्मत्या कर ली जी नहीं उन्होंने आत्मत्या नहीं कि बलके उनका खून हुआ है यह खूनी बहुत ही शातर है उसने खून को आत्मात्या बनाने की कोशिश किये अच्छे ये बताईए कि विने ने कभी आपसे कहा था कि सोनर उसे टीवी या फिर कंप्यूटर में दिखाई दे थी हाँ, उसकी मौत के दो दिन पहले और ये विने काम क्या करते थे? जी वो डॉक्टर थे डॉक्टर? विने एक डॉक्टर था और ये शेखर एक रिसरच चेमिस्ट? सर दोनों के तोनों मेटकल फिल्में थे वैसे आप कौन? मैं, मैं सॉनल का चाचा क्या आप बता सकते हैं कि विने किसी शेखर नाम की आदमी को जानते थे? पता नहीं सर वैसे भी विने अपनी निजी जिन्दीगी के बारे में कम ही बात करता था दोनों एक दूसरे को तो ज़रूर जानते होंगी औरना दोनों की मौत बिल्कुल एक ही जैसे कैसे हो सकती है एक आम पर दे तेर की तराशी एच्छी तरसे लेते एक तेक्या मिल्दा येरा येरा उन दोनो के बीच का कनेक्शन ये दिखो निकिल शेकर के घर से हमें जो फोटो मिली थी उसमें शेकर इस बिल्डिंग के सामने खड़ा था और विनय भी उसी बिल्डिंग के सामने खड़ा है अब ये बिल्डिंग ही हमें इस केस की तेह तक महुचाएगी वान? वान? मोहन! मोहन! सलक्ता घर पर कोई नी है चलो अंदर कोई है? मोहन! लाइटल जो कर दो अदर करो अदर कर दो कपराइमाथ कुछ की ओगाप किसनी की एटक्ता पता नहीं हाँ बुरू एक एक अदमी था अचाना के दरीगेश में कुछ किया और उससे पहले मैं कुछ समझ पा था वो उसने उसने मेरे को पर बुन चाहिए मगरो तुमे क्यों मारना चाहता था उसने लात को रात को जब मैं अपने अपने घर से दाद दा था तो वो वो से कर गए से कर के कर गए समागे मैंने देख लिया था उसको देखते ही मुझे सखो क्या वो मुझे वास है देखते हो चला गया तुम हो कौन है और यह मोहन का है मैं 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 ही मैं ही मोहन हो अगर यह मोहन है तो फिर वो कुन था जो शेखर के घर में हमसे भी रता वो अमलावरी था जब उसने इस मोहन पर गोली चलाई होगी तब ही उसी वाक्त विक्रम वामयून ने तरवाजा खटटा दिया होगा और वो उनके साथ मोहन बनके आ गया तब मतलब सबूत मिटाने के लिए उसने इस मोहन पर गोली चला थे मुझरीम हमारे सामने था मगर हम उसे पकड़ नहीं पाए सार मैं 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 आपको कुई बता रहा जाता इससे पहले मैं मैं बहुत हो जाता वो किसी से बात करा था और वो गह रहा था कि मैं मैं बहुत है कांचू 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 एज डिभा मेरा जो दो ऩूल सब्सक्ता रिः दाला मेरा जाए पेट्रोली यहीं है जो जब आडिमेट इन सान्य अनुट ुद अब इस रमोट के दबातें यह वेली राख के घर नगगल जाएगी और किसी को पता भी नहीं चलेगा कि यहां आग कैसे लगी थोड़ सेमब अब तुझे हेवन में पहुचाता हूँ हुथ किसमें में पता हुथ है वह किसा का भी कर वह इ Surprisingly कभी राकेश पनताय दो कभी मौन आज बताई दे कि तेरे घरवालों ने तेरा क्या नाम रखा था जी राका बता, विना और शेखर को क्यों मारत रूए? है? पैसे भी ले भे मुझे पैसे के लिए खून करता है किसने दिये थे पैसे? मैंने जानता उसे वो मुझे एक पार मिला था नेकिन उसने अतना मुझे रखके रखा वा था देख दो अब किसी काम का ने रहा और अगर अपनी जबान ने खोलेगा तो हमें भी देरी कोई जरुप ने मैं तच कर रहूं मैं तच कर रहूं जुनिया भी मैं एक लिस्ट में विने शेखर के साथ साथ और भी कुछ लोगों का नाम है डॉक्टर ररून, डॉक्टर राहूल डॉक्टर राहूल कहीं यह वही डॉक्टर राहूल तो नहीं जिनकी मौत कुछ तिन पहले अक्सिदेंस में हो गए थी इसका मतलब एक ही तरह के पेशे वाले लोगों की मौत हो रही है एक्सिदेंसे यह बता के यह लिस्ट तुझे किसने थी? उसने जिसने तुझे पैसे दिये? जी देख, सीधी तरीके से उसके बारे में बता देग पर ना इन सारे खुनों का इल्जाम तेरे सर पर चड़ेगा और वो वहां अजाद कुमता रहागा मैं सच क्या रहा हूं सर जिब मैं उसे जानता निसका नाम भी जानता वो थोड़ा नगड़ा के चलता था और हाँ सर वो जब उसे उसे पैसे दिये थे तो उसके दहीने हाथ पे जलेगे का निशान था देखे साब पेमप अले कोई गल्ती नहीं है तो फिर सर वो चलते चलते किसे के साथ आजिब होगरी बात कर रहा था वहीं वो आत्मी अभिनाशी तो नहीं जो शेकर की एकसिड़न बाली जगह पेमसे पाचित कर रहा था उसका हाथ भी जलावाथ और वो वहाँ शेकर की मौत का नजारा देखने के लिए खड़ा था और ये भी साबित करने की कुशिश कर रहा था के मौत एकसिड़न नहीं बल्कि आत मानते आए जिससे शेकर की मौत पर कोई जांश नहीं हो सर इसका मतलब उन डॉक्तर्स को मारने का कॉंट्राक्ट अविनाश नहीं दिया था देखते हैं ये अविनाश किस बिल में जाकर बैठा है हाँ हाँ जो बेजा मिली आपको पदाए है क्या लिखा है ठीक है हर चेकपोस, एयरपोर्ट, बस्टॉप, रेलवे स्टेशन, हर जिगे सेक्योटी बढ़ा दो वो शेहर से बहार ने निकलना चाहिए ओके, ठीक है निकला विनाश की फोटो सबको भेज दिया है हाँ सर भेज दिया है यहां तक कि उसकी वोडो सारे खबरियों तक पहुच गई है वो शेहर चोड़के भाग नहीं पाएगा और उसकी कार का कुछ पता चला? नहीं सर, जब हमारी दूसरी टीम उसके घर गए थी तो घर खाली था उसकी कार भी गायक थी इसका मतलब अपनी कार से भागा है वो क्या बता अब तक वो शेहर से भार ही ना निकल के हो हलो ओके, थैंक यू क्या हो श्रया? सर, अविनाश की गाड़ी तेलोकनगर में देखी गई है तेलोकनगर? वो रास्ता तो शेहर से भाग की तरफ जाता है जरूर वो भागने की फिराक में उन्हें किसी भी हाल में निकलने नहीं देना है छोड़ दीजे मुझे जाने दीजे मैं कसम कहता हूँ मैं मैं किसी से कुछ नहीं कहूँगा जिंदा रहेगा तो कहेगा न? हाँ? मैं देश छोड़ कर चलाँगा मैं अपने बार में किसी से कुछ नहीं कहूँगा और गुनी तवा के बार में भी किसी से कुछ रहेखोगा मुझे मत मारो मरना तो तुझे पड़ेगा इसलिए तो यह ना पड़ाता अपनी जान को बिना पिकर किये हुए शेक्रा के जान बचाने चला हां तेरी मौत मेरे हाथो लिखी है सिर्थ मेरे हाथो मरना तो तुझे पड़ेगा इसलिए तो यह ना पड़ाता अपनी जान को बिना फिकर किये हुए शेकर के जान बचाने चला हां तेरी मौत मेरे हाथो लिखी है सिर्थ मेरे हाथो जाइवाल, भमभाल, तूज एष्ट एष्ट किलम तो कुमित है इए? मैं कॉन लोगिनाश तू? अम तो समझ रहते कि कहानी का विलेन तू है लेकिन विलेन कोई और ही है कौन है विलेन? मैं! अजिती? नहीं, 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 आगे पिछे नेजर गुमा के देखो पहले पकड़ो इन लोगों को जल्दी पकड़ो जलो को कर रही हो यह सारे खुन तू? हमारी कंपनी की फर्मा ब्रांच लेक दवा की खोज की थी और हमें शक था कि उसे इस्तेमाल करने के बाद लोगों में कही न कहीं हाइपर टेंशन जैसी दूसरी बिमारी फैल सकती है और हम लास्टेज पर थे और हमने अपने ही फील्ड के लोगों से जांच के लिए उनसे कॉंटेक्ट किया तो फिर उनसब का खून के उन्होंने रिपोर्ट दी कि इस दवा को इस्तिमाल करने के बाद लोग ठीक तो हो सकते हैं लेकिन पाँ दस साल के बाद उन्हें कैंसर जैसा रोग लग सकता है और मुझे किसी भी हालत में इस दवा को लांच करना था यह जानते हुए भी कि वो दवाई नहीं दीमक है मेरे करोड रुपे डूप चुके थे अब मैं पीछे नहीं हट सकती थी इसलिए दवा लांच करने से पहले मुझे उन दस लोगों को ठिकाने पर लगाना था और इसलिए तुमने अपना खूनी खेल शुरू कर दिया और वो भी कुछ इस तरह से कि वो आत्मात्या लगे क्योंकि मैं नहीं चाती थी कि इनके केस की जान चो और मुझे पर कोई शक करें लेकिन अभिनाश को मारने में तुम कामयाब नहीं हो पाई है ना मैंने अभिनाश को तहले से ही जान बुच कर छोड़ रखा था क्यूंकि वो समझ गया था कि उसके ग्रूप के लोग लगातार मारे जा रहे हैं और वो छुप गया लेकिन जब वो शेखर को समझाने गया फिर मेरी निगा उस पर गई और तुमने सोचा राका के जरीए तुम सारा एज़ाम अभिनाश पर डालत होगी हां ताकि जब अभिनाश मर जाता सब को यहीं लगता कि यह खून करके फराद हो गया और शेखर के गर में निशा की आत्मा का खेल क्या था खोलो गया और कुछ भी नहीं लाइट से बनी थीडी आकरती शेखर इसले दोखा खा गया क्यूंकि हमने उसके दिमाग में भर दिया था कि निशा वापिस आ गई है अपनी जानकारी का जितना गलत इस्तमाल करना था तुम कर शुकी कर देखर यू जाएट से अर्शोर दिल करता है और झांब। समुकी याव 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 है याव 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 यार सल्वश याव याव हुआ है हुआ है हाँ धी से तो हुआ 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 काँ भाद रही हो? अब बाकी की सिंदगी जेल में चक्की पीछना है अब तुम्हें फासी भी हुई न तो वो भी कम है तुमारे लिए हुई भी खुब साना हुईक है तुम बुलाओ और हम नाये ऐसे कभी हो सकता है तैंक्स अच्छा बताओ, हमें क्यों बुलाया है अचली मुझे तुम दूनों की हैल्प चाहिए क्या है बया से बात करनी है तारिकाँ प्लीज मैं भीती बाते भूल चुकी हूँ अब मुझे सिर्फ अपनी आने वाली जिंदगी पर कॉंस्ट्रेट करना है तया सर के बारे में बात नहीं करते हैं ओके श्रेया जब तुम बीती बाते भूल चुकी हो तो तया सर के बारे में बात करने से तुमें तिन तकलीफ क्यों हो रही है पूर्वी मैंने तुम दोनों को ये बताने के लिए बुला है कि मेरे और सिद्धात की सगाई की डेट फिक्स हो गई स्वरी श्रेया अगर तुमें मेरी बात बुरी लगी हो तो आम सॉरी यार तुम दोनों मेरी बेस्ट फ्रेंड हो पर इस वक्त मैं सब अपने दिमाग की सुनना जाती हूँ अपने दिल के करीब जाने से में मुझे बहुत डर लगता है अच्छा क्या देट शिक्स होई है एंगेजमेंट की? 28th September 28th September? इतनी जल्दी? इतनी जल्दी? I know time बहुत कम है और बहुत सारी तैयारिया करनी है मैं मैं निकलती हूंगा इस Don't worry Shreya सब थेक हो जाएगा Thank you बाद में बाद करते है Thanks for coming Bye For more updates Subscribe to our channel Click the show links and enjoy watching the videos I'll see you next week I'll see you next week